Hello everyone, welcome to Avyan IAS Academy. मेरा नाम है अंजलि कौशिक और आज हमारा सीडीपी का नेक्स्ट कंटिन्यूएशन में लेक्चर है। पिछली की जो वीडियोस है वो आपको मिल गई हैं ऑलरेडी, ठीक है। सो अब आगे चलते हैं। आज हमारी जो लास्ट लेक्चर में जो बची हुई स्लाइड थी उससे हम स्टार्ट करेंगे। सिमिलरली आपका जो क्लास है वो आज अगेन हाइब्रिड है। तो starting from the gender biases in classroom. So last video में we have completed gender biases, ठीक है। कैसे होते हैं, कैसे वो बिल्डअप होते हैं, किस तरीके से उनकी वजह से डिस्क्रिमिनेशन आता है, ठीक है, वो सब हमने क्या कर लिया है, ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। So we know what is gender, what is sex, what is gender typing, what is gender stereotype and what is gender roles, ठीक है, we know everything. तो चलो फिर आगे चलते हैं। Gender bias in a classroom. अब हम बात करेंगे कि why it is important for us to read the gender bias, ठीक है, या to know the gender bias, कि क्यों हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। पहली बात, क्लासरूम में Gender Bias होता है। जहाँ पर आपका जेंडर होता है या दो जेंडर एग्जिस्ट करते हैं, वहाँ पे आपका Gender Bias जो है वो भी एग्जिस्ट करता है। अब Gender Bias में हम ट्रांसजेंडर्स को भी कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है। ट्रांसजेंडर्स आपके कौन से हैं, जो बेसिकली सेम सेक्स को नहीं ऑप्ट करते, ठीक है। They opt for the different sex rather than their hereditary sex, ठीक है। वो दूसरे जेंडर को ऑप्ट करते हैं, जैसे मेल है तो फीमेल बनेगा और फीमेल है तो मेल, तो उनको हम क्या बोलते हैं, ट्रांसजेंडर। अब अगर हम बात करें Gender Bias की, तो यूजुअली क्या माना जाता है एक क्लासरूम में कि जो लड़के होते हैं वो थोड़ा एग्रेसिव होते हैं, ठीक है, और जो लड़कियां होती हैं वो थोड़ा काम, पोलाइट, ठीक है, थोड़ा स्टूडियस, पढ़ाई में अच्छी। तो वो किसकी जेंडर स्टीरियोटाइपिंग है, मेल और फीमेल की। Again as I am telling you, जहाँ पे एक जेंडर एग्जिस्ट करता है सोसाइटी में, वहाँ पे आपका स्टीरियोटाइपिंग या ये सब एग्जिस्ट करेगी ही करेगी, क्योंकि it is a part of society, ठीक है, क्लियर है। अब हम चलते हैं आगे। अब children not matching the stereotype roles suffer, ठीक है। What does this line indicate? ये ये बोलना चाह रही है कि देखो, जैसे एक लड़की है, ठीक है, लड़की का एक स्टीरियोटिपिकल रोल है, काम, पोलाइट। सिमिलरली मेल का एक स्टीरियोटिपिकल रोल है that he should be masculine, aggressive, ठीक है, इम्पेशेंट। वो लड़के का एक स्टीरियोटाइपिंग है, ठीक है। अब क्या होगा कि अगर कोई भी बच्चा उधर अपने जेंडर के हिसाब से, मतलब जो सोसाइटी में एक्सेप्टेबल है, जेंडर साइकोलॉजिकल Construct है या Social Construct बोल सकते हैं कि सोसाइटी के थ्रू हम चीज़ें सीख रहे हैं। अब जो अपने सेक्स के ऑपोजिट या जो सोसाइटी में एक्सेप्टेबल नहीं है, now we are going through the process कि we are accepting the things that there are transgender, there is homosexuality, there is bisexuality. तो हम इन चीज़ों को अब सीख रहे हैं, ठीक है, कि थिंग्स गोज लाइक दैट, ठीक है। It is totally normal, it is totally chemical thing, nothing else, ठीक है। सो अब हम इस चीज़ को कंसीडर कर रहे हैं। Initially it was considered as a pathology.
As a psychological pathology कि कोई माल फंक्शन है, कोई इशू है बच्चे के साथ, इस वजह से this thing is happening. Basically abnormal pathology is what? Abnormal, which is not as per the society's need या as per the society's expectations. तो जब बच्चा ऐसा नहीं परफॉर्म करता तो स्टीरियोटाइपिंग की वजह से वो क्लास में क्या फील करता है, सफ़र करता है। कुछ बच्चे देखें बुली करते हैं लोग उन्हें, जैसे लड़के हैं ज़्यादा काम कॉम्पोजिट होंगे तो people use to bully them, क्योंकि उनका एक स्टीरियोटिपिकल रोल क्या है कि वो थोड़ा अग्रेसिव रहे, खेले कूदे। अब लड़का है अगर होम साइंस कर रहा है तो स्टीरियोटिपिकल, होम साइंस का क्या बोला है कि लड़की करेगी, लेकिन अगर लड़का होम साइंस ऑप्ट कर लेता तो दिक्कत हो जाती है। लड़का अगर शेफ बनने की कह दे तो दिक्कत हो जाती है। क्यों? स्टीरियोटिपिकल। तो क्लासरूम की सेटिंग में भी कहीं ना कहीं आपका जो स्टीरियोटिपिकल रोल है इन सब का बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा, और इस वजह से बच्चे जो इनके साथ हैंड टू हैंड नहीं चल पाते अपने रोल्स के साथ, जो स्टीरियोटिपिकल रोल्स हैं, तो उनको क्या फेस करनी पड़ती है? बुली, ठीक है, उनको सफ़र करना पड़ता है, चाहे मेंटली चाहे इमोशनली। बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जो ऐसे सफ़र करते हैं, तो ये आपका उसके अंडर आएगा ये वाला पॉइंट, ठीक है। Children who do not match the role of feminine and masculine, ठीक है, वो अपने रोल के through as per their roles नहीं है। To the impact of strong gender role stereotype of the society face the problem with the teachers and peers. In fact teacher भी करती हैं, आई एम नॉट टेलिंग कि बच्चे बच्चे, टीचर्स भी करते हैं। एंड ये आपका एक टीचिंग में क्या हो जाता है, ड्रॉबैक हो जाता है, ठीक है, क्योंकि आप एक जेंडर एक पर्सन की तरफ क्या हो गए हो, बायस हो गए हो। Your teaching process is no longer unbiased. When you are teaching there should be a single thing कि वो आपके स्टूडेंट्स हैं, चाहे वो मेल है चाहे वो फीमेल है, you should not discriminate between them. Similarly उनकी जेंडर आइडेंटिटी क्या है, वो क्या सोचते हैं, यू शुड नॉट, ठीक है। देन हम बात करते हैं इम्पैक्ट ऑफ Gender Bias. अब ये Gender Bias हुआ, इसका इम्पैक्ट क्या आया, what could be their impact? Most of the जो फीमेल्स हैं या मोस्ट ऑफ द जो लड़कियां हैं उनको ये माना जाता है टेक टेक वाले सब्जेक्ट में अच्छी नहीं है, मैथ्स वाले सब्जेक्ट में अच्छी नहीं है, ठीक है, आईटी सब्जेक्ट में अच्छी नहीं है। ऐसा एक स्टीरियोटिपिकल है, I am not telling that this is truth, but एक स्टीरियोटाइप ये वाला आता है। अब क्या होगा कि वो पर्सन खुद ही उस चीज़ को करने के लिए मोटिवेट नहीं होगा। आई हैव सीन पीपल जिन्होंने कभी करने ही की ही कोशिश नहीं की मैथ्स को, दे कैन डू दैट, ठीक है, मतलब वो मैथ्स कर सकते हैं, बट रीज़न कि उनको स्टार्टिंग से उस चीज़ का एक रहा है कि लड़कियां मैथ्स में अच्छी ही नहीं होती, ठीक है, तो वो कहेंगे जब अच्छे होते ही नहीं तो इसमें मेहनत ही क्यों करें। फिर वो क्या हो जाता है, it is a biological thing और समथिंग कि हाँ भाई स्टीरियोटिपिकल है, लड़कियां तो ऐसी ही होंगी कि हमारी तो डिस्पोजिशन ही यही है कि हम नहीं मैथ्स पढ़ सकते, सो दैट्स वाई वो लड़की मेहनत ही नहीं करी उस फील्ड में जाके। तो ये बायस के बेसिकली uh, क्या होते हैं आपके इम्पैक्ट होते हैं। देन अब दूसरी चीज़ क्या है कि girls believe that if they got any success is due to their hard work, not due to their innate talent और intelligence, while boys believe that they are accurate in mathematics and science due to their gender. लड़कों को क्या लगता है, हम लड़के हैं तो हमारा मैथ हमेशा अच्छा ही होगा, ठीक है, इवन दो लड़कियां ऐसी भी हैं जिनके मैथ्स बहुत बढ़िया हैं, ठीक है, लेकिन एक स्टीरियोटाइप आपने दे दिया। और लड़कियों को क्या लगता है, लड़कियों को हार्ड वर्किंग एक दे रखा है आपने, स्टीरियोटिपिकल थिंग। बोलते हैं कि लड़कियां तो अरे इलेवन ट्वेल्थ के असाइनमेंट में लड़कियां लगी रहती हैं, लड़के दो मिनट में बना के दे देते हैं, कोई असाइनमेंट होता है लड़कियां करती रहती हैं, लड़के सेकंडों में लिखेंगे पकड़ा देंगे, उन्हें फ़र्क ही नहीं पड़ता। It happens. और ये चीज़ क्यों हो रही है, ये इसी का इम्पैक्ट है। लड़की को क्या लग रहा है, जितना अच्छा सजाऊंगी, जितना अच्छा हार्डवर्क करूंगी, उस सबसे मेरे को मिलेगा, इनेट टैलेंट नहीं है या मेरा कुछ पर्सनली मैं ऐसी गिफ्टेड नहीं हूँ, it is all about the hard work, मैं जितना हार्डवर्क करूँगी मुझे उतना मिलेगा, ठीक है। तो हार्डवर्क से मिलता तो है इंडीड, बट स्टीरियोटाइप बनाना इसको नॉट अ थिंग। क्लियर हुआ? आगे चले टीचर की एक्सपेक्टेशन, ठीक है। Teachers expectations from the girls in today society is generally low compare to the boys. लड़कियों से एक्सपेक्टेशन टीचर हाई नहीं रखती व्हेन इट कम्स टू क्या कहते हैं आपका marks, when it comes to a life performance की थ्रू आउट द लाइफ ज़्यादा से ज़्यादा लड़की क्या बन जाएगी, मतलब एक ही होता है कि लड़की से ये एक्सपेक्टेशन नहीं है कि वो आईएएस बन जाएगी, लड़के से ये एक्सपेक्टेशन है कि वो आईएएस बन जाएगा, लड़की से क्या है टीचिंग वीचिंग में चली जाए वही बहुत है, सक्सेसफुल है। तो ये आपकी अगेन टीचर ने क्या दे दिया है, जेंडर स्टीरियोटाइपिंग। अब आगे हम इन्हें रिड्यूस करने की बेसिकली बात करेंगे। Then discrimination against girls in the class, लड़कियों को criticism कम मिलता है, टीचर कम ध्यान देती है, टीचर को एक होता है कि ये तो हार्ड वर्किंग है, ये अपने आप करती रहेगी। लड़कों को ज़्यादा डांट वाट पड़ती है कि भाई ये कर लो वो कर लो, तो ये आपका किस में आता है, अगेन डिस्क्रिमिनेशन में, क्योंकि लड़कियों को भी उतना ही करो जितना लड़कों को कर रहे हो, ठीक है। कोई अगर है ऐसा कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट या कोई criticism है, कमेंट्स है, तो लड़कियों को भी उतनी दो जितनी लड़कों को दे रहे हो। So these are the type of gender biases which can happen during a classroom setting, which can be present during a classroom setting, ठीक है। पहला क्या है, gender bias in the classroom, boys ये जो करते हैं, ठीक है। बॉयज़ का क्या है कि boys expected to be masculine and feminine for female, then अगर कोई मैच नहीं करेगा तो सफ़र करेगा। अपार्ट फ्रॉम इट इम्पैक्ट क्या होगा इसका स्टूडेंट की अपनी परफॉर्मेंस पे। Then teachers expectations and then आपका discrimination against the girl in the class. अब ये बेसिकली क्या है कि कोई भी क्लासरूम हो, कोई भी क्लासरूम सेटिंग हो, वो इतना इन चीज़ों को तो कंटेन करती है most of them. We have to reduce it. Being a next generation to the society और next generation of teacher, there should be a thing कि हमें इस बारे में पता हो so that we can reduce it. जो चीज़ हमें पता है वो चीज़ हम रिड्यूस कर पाएंगे, जिसका पता ही नहीं है।
अनकॉन्शियसली कोई वो चीज़ कर रहा है लेकिन उसको पता ही नहीं है कि हम ये चीज़ कर रहे हैं, तो वो उसे हटा पाएगा नहीं। पहले हमें पता होना चाहिए कि हमारे कौन से एक्शन हैं जो दिक्कत कर रहे हैं, देन हम उसे क्या कर सकते हैं, रिड्यूस कर सकते हैं। तो ये जेंडर स्टीरियोटाइपिंग पढ़ाने का रीज़न यही है, you have to reduce these things which is present over here on the board, कि जो चीज़ हो रही है you have to reduce it. अगर क्लास में कोई बुली कर रहा है, it's your, you are the in charge of class. तब ये CTET के अंडर आपको पढ़ाया जा रहा है, सीडीपी के अंडर। सिमिलरली अगर आपके सीडीपी के अंडर तो है, CTET के अलावा अगर आपकी खुद की भी लाइफ है, आपके खुद के भी कल के बच्चे होंगे, आपको हर एक चीज़ से डील करना है, तो पता होना चाहिए, ठीक है। देन हम बात करते हैं measure to reduce the gender stereotyping in the education setting, कि हम किस तरीके से इस चीज़ को क्या करेंगे, रिड्यूस कर देंगे, ठीक है। तो the first one is teacher should be more sensitive toward the gender stereotyping. अगर टीचर को खुद सेंसिटिव रहना है, टीचर को लग रहा है, again I am telling you ना कि पता नहीं होगा कि हो रही है तो हम उसे क्योर कैसे करेंगे। If I don't know I have a illness, तो मैं उसकी दवाई खाऊंगी नहीं खाऊंगी जब तक मुझे वो दिक्कत फील नहीं होगी। तो यही सेम चीज़ है कि जब तक इवन सोसाइटी, अगर आप लाइफ को बड़े पर्सपेक्टिव पे भी देखो ना, even society contains that thing. अगर आपको पता ही नहीं है कि ये चीज़ सोसाइटल हो या सोसाइटल इशू है, ठीक है, तो आप उसको क्योर कैसे करोगे? पहले पता भी तो होनी चाहिए, अवेयरनेस तो होनी चाहिए, तभी तो क्योर होगा, ठीक है। सो ये आपका अगेन है कि सेंसिटिव है जेंडर स्टीरियोटाइपिंग को लेके, उसे पता है क्या होती है, कैसे होती है, कैसे इसको रिड्यूस करा जाए। Then teacher should be neutral, use gender neutral word rather than going for his or her. A teacher can go for person, ठीक है। ये क्या है, जेंडर न्यूट्रल हो गया। Person can be female, can be male. Doctor can be female, can be male, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, जेंडर न्यूट्रल वर्ड्स हो गए, जिनका बेसिकली कोई जेंडर नहीं है। टीचर का कोई जेंडर है, लेकिन जब भी हम टीचर बोलते हैं, व्हेनेवर वी स्पीक टीचर, एक लड़की दिमाग में आती है, there will be a female teacher, तो फीमेल होती है, और मेल क्या होते हैं, सर होते हैं, है ना। यही डिफरेंस है। जबकि दोनों ही टीचर है, एक मैडम है एक सर है, लेकिन हम टीचर से लड़की को याद करते हैं, लेकिन मेल से हम, क्योंकि ये हमारा ना जेंडर जो है स्टीरियोटाइपिंग एक रोल बन गया है फीमेल के लिए कि टीचर जो है कौन होगी, फीमेल होगी। लेकिन टीचर तो मेल भी है, प्रोफेसर फीमेल भी है, प्रोफेसर मेल भी है। तो ऐसे वर्ड्स का यूज़ किया जाए जो बेसिकली आपके क्या हो, जेंडर न्यूट्रल हो। Being a teacher call yourself a teacher, not a ma'am और नॉट अ सर।
Even if you are saying कि ये इन्फॉर्मेशन उन टीचर को, उन सर को दे दो, यू शुड यूज़ ये जो इन्फॉर्मेशन है उन टीचर को जाके दे दो। तो ये जेंडर न्यूट्रल वर्ड का इस्तेमाल है। सिमिलरली अगर आप पढ़ा भी रहे हो तो आप कौन से वर्ड यूज़ करोगे? Gender neutral, not his, not her. ठीक है, जहाँ पे आपको ये चीज़ ना दिखे कि बेसिकली ये जो वर्ड है ये एक पर्टिकुलर जेंडर के लिए है, वहाँ पे आपकी ज़्यादा जो जेंडर न्यूट्रल वो क्या कहते हैं स्टीरियोटाइप है वो बढ़ता है। क्लियर हुआ? Gender Bias आपका बढ़ता है। Then gender neutral word should be used in text books. Text book में भी हमें यही यूज़ करना चाहिए। ठीक है, अगर कोई टीचर उसमें हम लिख दें सर सेड दिस, तो वो क्या होगा? जेंडर ओरिएंटेड हो गया कि सर आपका क्या हो गया ऐसे वाला। तो अब क्या होगा कि अगर हम टीचर वहाँ पे लिख रहे हैं, हम डॉक्टर लिख रहे हैं, हम एस्ट्रोनॉट लिख रहे हैं, तो उस तरीके से उनका लिखो, ठीक है, कि जो जितने भी वर्ड आपके हैं वो क्या हो, जेंडर न्यूट्रल हो। तो करिकुलम में वो ऐड किया जाए, सो दैट करिकुलम ही तो बच्चा पढ़ रहा है, टेक्स्ट बुक ही तो बच्चा पढ़ रहा है, तो बच्चा जब पढ़ेगा ही सही तो उसे सही चीज़ें ही मिलेंगी। Then gender neutral role should be displayed in the book as an example. लड़कियों का एग्जाम्पल सिर्फ नर्स के लिए ना दिया जाए या सिर्फ टीचर के लिए ना दिया जाए। We can give an example कि लड़कियां जो हैं वो पायलट हैं, प्लेन उड़ा रही हैं, ठीक है। तो हम ऐसे करें कि ऐसा लड़का जो है वो शेफ़ है। अगर हम ऐसे एग्जाम्पल अपनी बुक में ही लिख देंगे तो बच्चों को ये चीज़ समझ आएगी कि इवन लड़का है, लड़का can also be a chef, ठीक है। होम साइंस लेके लड़का भी अपना शेफ़ कर सकता है, हाउस कीपिंग मतलब जो भी है वो सीख सकता है अपना, ठीक है। सिमिलरली अगर आप फीमेल की बात करें तो फीमेल भी आगे टेक्नोलॉजी में या मैथ में आगे जाके कुछ कर सकती है। सोसाइटी एक्सेप्ट तब करेगी, देखो ये एग्जाम्पल बात सही है, सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करेगी। अभी जो सोसाइटी है, ये मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, आज की जो सोसाइटी है वो हमारे मदर फादर है, ठीक है, कल की सोसाइटी हम होंगे। तो चेंज कभी आपका एक दिन में नहीं आता, मे बी हमें चार्ज लेने में बीस साल लग जाएं, लेकिन अगर हमें नॉलेज होगी तो we are willing to change, we will be willing to change. तभी मैं वो, मैंने उस टाइम भी बोला था ना, शायद एक और वीडियो पड़ी हुई है यूट्यूब पे जिसमें मैंने वो वाली बात बोली थी कि आजकल मतलब इवन सास तक जो है वो एक बहू को सपोर्ट कर रही है, तो ये इसी रीज़न से कर रही है। कुछ ये भी है कि जो चीज़ें उनके ऊपर बीती हैं वो आने वाली पे ना बीते। तो लोग awareness is major major the thing कि जब इंसान अवेयर होता है तभी वो आगे चेंज ला पाता है। It's about the awareness. आज सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं कर रही है, आज से बीस साल बाद when you are the society.
फर्क पड़ेगा? शायद हमारे मम्मी पापा के पास ये स्कीमाज नहीं है कि inter caste marriage and inter religion marriages का दे आज भी बहुत इशू होता है। कुछ फैमिलियाँ आगे बढ़ गई हैं इस चीज़ से, लेकिन स्टिल हिंदू सोसाइटी या जो इंडियन सोसाइटी है इसमें आपका ये जो स्टिग्मा है ये आज भी क्या है, वहीं पर है, चाहे इंटर रिलीजन की बात हो जाए चाहे इंटर कास्ट की बात हो जाए, ठीक है। ये स्टिग्मा सोसाइटल लेवल पे अभी नहीं आ पाया प्रॉपरली, ठीक है। अब अगर हम कल को एक नई जनरेशन बनेंगे, if we are the parents, क्या हम इन बातों पे मना करेंगे? विल हम ये चीज़ पॉइंट कंसीडर करके चलेंगे that the person belongs from the other caste so we can't let you marry that person. हम अपने बच्चों के ऊपर वो सिमिलर रेस्ट्रिक्शंस जो है वो नहीं लेके आएंगे, क्योंकि हम अवेयर हैं कि ह्यूमन ह्यूमन है। If a person is earning well, चलो सिक्योरिटी सब देखते हैं, if a person is earning well, if a person is well settled, दोनों पढ़े लिखे हैं, it is good to go. ये उनकी लाइफ है, उनके आपस में बन रही है, it is good to go. अब हमारी आइडियोलॉजी ये वाली होने वाली है आज से बीस साल बाद। People are moving toward that, but time लगता है। सोसाइटी में कोई भी चेंज एक झटके में नहीं आता। अभी एक लॉ पास हुआ है होमोसेक्सुअलिटी को लेके, पहले क्राइम होती थी, अब होमोसेक्सुअलिटी क्राइम नहीं है, ठीक है, it is acceptable, people are getting married, ठीक है। सो अब ये क्या हो गया है, सोसाइटी एक्सेप्ट कर रही है अभी होमोसेक्सुअलिटी को या बायोसेक्सुअलिटी को? अभी भी नहीं कर रही है, नहीं कर रही सोसाइटी एक्सेप्टेबल, मतलब सोसाइटी के लिए अभी भी ये चीज़ एक्सेप्टेबल है ही नहीं। बट आफ्टर ट्वेंटी ईयर और थर्टी ईयर जब हम आएंगे, हाँ हाँ, हमसे छोटे वाले जो आएंगे वो हमसे भी एडवांस होने वाले हैं इन चीज़ों के एक्सेप्टेंस में। हम आज जब दोस्त बनाते हैं तो हम किसी का कास्ट नहीं देखते, हम किसी की कास्ट नहीं देखते। हमारे जो पूर्वज थे वो शायद डिस्क्रिमिनेशन इस लेवल का करते थे कि एक पंडित है तो वो शूद्र के हाथ का पानी भी नहीं पिएगा। They use to have separate wells. अब कोई सेपरेट वेल है? कौन बना लेगा सेपरेट सेपरेट कुएं? पानी ही नहीं है, ठीक है। बट अगेन डिस्क्रिमिनेशन खत्म हो गया है। घर में कोई काम करने वाला आ रहा है तो वो भी सब चीज़ों को हाथ लगा रहा है। We don't, मतलब ऐसा हम नहीं करते। पहले तो इन्हें गांव से ही बाहर रखते थे, निषाद बोलते थे, है ना, गांव से ही बाहर रखते थे इन्हें। अब क्या है, अब अच्छे तरीके से रह रहे हैं, हमारे साथ जॉब कर रहे हैं, हमारे साथ टीच कर रहे हैं, हमारे साथ पढ़ रहे हैं। हम अब नहीं कर रहे वो चीज़। सिमिलरली हमारी आगे आने वाली जनरेशन और एडवांस होगी और उससे आगे आने वाली और एडवांस होगी। Because when we are moving forward तो we become the society. फिर हमारे जो बच्चे वो भी यही कहेंगे, मैडम सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करेगी, <laughs> वो सेम चीज़ उधर भी आ जाएगी, ठीक है। तो आगे देखते हैं।
तो जेंडर न्यूट्रल रोल्स दिखाने चाहिए बुक्स में सो दैट बच्चों को पता चले। Then a teacher should make the arrangement of various program related to the girls upliftment and empowerment of girls. जब पता है लड़कियां ही पीछे हैं ज़्यादा, ये तो बहुत नोन थिंग है कि लड़कियां जो है वो लड़कों से पीछे है बिकॉज ऑफ लैक, मतलब लैक ऑफ एम्पावरमेंट उधर है। तो अगर उसको अपलिफ्ट करना है उस क्लास को, so we have to start some programs. अगर किसी की जो जैसे सपोज कोई बच्चा है पढ़ना चाहता है, लेकिन उसकी जो मम्मी है या उसके जो फैमिली है वो उसे सपोर्ट नहीं कर रही, तो हम उन्हें समझा सकते हैं, हम उन्हें कंसल्ट कर सकते हैं कि देखो जो भी है पढ़ा लो, जो भी बातें हैं उस तरीके से we can go for that कि ड्रॉप आउट कम हो, उनको कंसल्ट करो कि बच्चों को सपोर्ट करो। तो ये किसका है, टीचर कर सकते हैं एम्पावर करने के लिए। Then teacher should develop the student habit of respecting each other's gender. ठीक है, बच्चों में ये हैबिट डेवलप करानी है। अब अगर हम, हमने करिकुलम ऐसा कर दिया है, सारी चीज़ें हमने चेंज कर दी है, अब क्या बचता है कि बच्चों में खुद में वो हैबिट होनी चाहिए कि अगर कोई होमोसेक्सुअल भी है या कोई ट्रांसजेंडर भी है तो it should be our concern, वो उसकी प्राइवेट लाइफ है, we should respect the person decision. एक इंडिविजुअल है, उसका जो डिसीजन है वो उसका डिसीजन है, हमारा उसमें कोई भी से नहीं है। ठीक है, तो ये आपको बच्चों को सिखाना पड़ेगा कि ठीक है भाई, उसका जो भी है आप उसके पीछे से बिचिंग किस बात पे हो रही है, वाई आर यू मतलब पोकिंग दैट पर्सन, आप क्यों उसके साथ वो कर रहे हो कि आ, क्या कहते हैं, क्यों उसको हैरास कर रहे हो, क्यों उसको सफ़र करा रहे हो। सो ये किसके ऊपर है, टीचर के ऊपर, कि बच्चों में ये वाला एटीट्यूड डेवलप करा जाए। ठीक है, बचपन से, अगर बचपन में ये डेवलप हो जाएगा तो क्या होगा, बचपन में सीखी हुई चीज़ें ज़्यादा समझ आती हैं, तो वो बच्चे में इनबिल्ड हो जाता है। That's why we need this thing. ठीक है, सो ये आपका जेंडर स्टीरियोटाइपिंग जो है वो आपका यहीं पे ख़त्म है। ठीक है, जेंडर रोल, सोशल कंस्ट्रक्ट कैसे सोसाइटी में अफेक्ट कर रहा है, कैसे टीचिंग सेटिंग में आपका अफेक्ट कर रहा है, वो सारा आपका यहीं पे ख़त्म होता है। ठीक है, तो अगला जो है वो हम क्या पढ़ेंगे, ठीक है, सिलेबस देख लेते हैं। नेक्स्ट वन विल बी आपका ये हो गया gender as a social construct, gender role, gender bias, educational practice, कैसे उसे हटा सकते हैं। अब हम किसके बारे में बात करेंगे, individual differences among the learner, understanding differences based on diversity, language, caste, gender, community, religion etcetera. अब हम क्या पढ़ेंगे, इंडिविजुअल डिफरेंसेस कि पर्सन टू पर्सन कैसे लोग अलग होते हैं। ठीक है, अब आगे का तो बाद में पढ़ाएंगे, पहले थोड़ा सा असेसमेंट कर लेते हैं। ठीक है, जितना अभी तक पढ़ाया है उसमें से कितना आप लोगों को समझ में आ गया है। ठीक है, तो आज हम थोड़ा सा एमसीक्यू की प्रैक्टिस करेंगे। सो, पहले एमसीक्यू हम देख लें, ये बेसिकली आपके पीवाईक्यूज हैं। ठीक है, आपको जितना पढ़ाया गया है वहीं तक ही है ये। ठीक है, so first one is children acquire gender role through all of the following except. ठीक है, बच्चा जो है वो जेंडर रोल एक्वायर करता है अब फ्रॉम ऑल ऑफ देम, ठीक है, हर एक तरीके से। लेकिन ऐसा कौन सा तरीका है जिससे बच्चा जेंडर रोल अक्वायर नहीं करता? Answer one is socialization, second is culture, third is tutoring, fourth is media. तो यहाँ पे आंसर आपका क्या होगा? थ्री। वाई सो डिस्क्राइब कर सकते हो? सोशलाइजेशन के थ्रू आएगा ही आएगा, ठीक है, कल्चर के थ्रू आएगा ही आएगा, मीडिया के थ्रू बताया था हेमा, रेखा, जैन, सुषमा सबकी पसंद निरमा, तो सिखाते हैं वो चीज़, ठीक है। देन हम बात करेंगे ट्यूटरिंग। क्या किसी को बैठ के ट्यूशन दे के हम जेंडर रोल सिखा सकते हैं? नहीं सिखा सकते। हम किसी को how to behave a male या how to behave like a female या उसके फेमिनाइन करेक्टर्स, ये सब चीज़ें सिखा सकते हैं? नहीं। ग्रूमिंग हो सकती है, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट हो सकती है, लेकिन अगेन हम उसे ओरिएंटेशन सिखा सकते हैं? नहीं सिखा सकते, ठीक है। सो आपका ट्यूटरिंग से कभी ये चीज़ नहीं आती। हम किसी को किस जेंडर के हिसाब से आपको बिहेव करना वो हम नहीं बता सकते, ठीक है। तो आगे चलते हैं। Giftedness in children can be attributed to, ठीक है, जो बच्चे हैं जो गिफ्टेड होते हैं उसको हम किस चीज़ का रीज़न, उसका रीज़न क्या मान सकते हैं? A resource rich environment, successful parents, a disciplined routine and interplay between heredity and environment. Fourth, हाँ, क्यों? क्योंकि हेरिडिटी और एनवायरनमेंट आपस में इंटरेक्ट करके जो रोल प्ले करती हैं वही आपका बेसिकली क्या होता है, ये कंसीडर होता है, ठीक है, कि आपका जो गिफ्टेडनेस है। अपार्ट फ्रॉम इट अगर सिर्फ एनवायरनमेंट है लेकिन बच्चे के पास जीन्स ही नहीं है to behave like that, to behave like a gifted children, तो कोई फ़ायदा है? अगर कोई एक बच्चा है जो आ, मतलब बेसिकली एबनॉर्मल है या उसका जो आईक्यू लेवल है वो बिलो द एवरेज है, एमआर जिसे हम कंसीडर करते हैं, तो उन बच्चों को हम क्या ये बोल सकते हैं कि वो गिफ्टेड हो जाएंगे अगर हम अच्छा रिसोर्सेज एनवायरनमेंट देंगे तो? नहीं होंगे। सिमिलरली सक्सेसफुल पेरेंट्स, पेरेंट्स बच्चे को गिफ्टेड बना सकते हैं अगर बच्चा ऑलरेडी मतलब जीन्स की वजह से दिक्कत में है तो नहीं बना सकते। Then a disciplined routine, routine से क्या ही फ़र्क पड़ जाएगा, वो एनवायरनमेंट है आपका अगेन, ठीक है। So fourth will be the answer कि हेरिडिटी प्लस आपका एनवायरनमेंट। तो थर्ड क्वेश्चन देखें, which one of the following statement is true about the role of following heredity and environment. Heredity और एनवायरनमेंट के रिगार्डिंग कौन सी जो आपकी है वो ठीक है। First is a child's ability to learn and perform is completely decided by the genes. Third is, oh, sorry, second is good care and a nutritious diet can fight off any disorder.
Environment play a significant role only in the children's language development. And the fourth one is certain aspect of development are influenced by more by the hereditary and other more by the environment. कि किसी किसी के लिए आपका हेरिडिटी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और किसी किसी के लिए आपका एनवायरनमेंट। कौन सा इसमें ठीक है? फर्स्ट कैसे ठीक है? Everything decided by the genes. अगर कोई बच्चा सिर्फ जीन्स में है कि वो गिफ्टेड होगा, बच उसे फादर से जीन्स जो है वो बहुत अच्छे मिले हुए हैं, लेकिन एनवायरनमेंट बिल्कुल उसका डिटेरिएटेड रहा है, तो फिर कर पाएगा? कुछ चीज़ें जो डेवलपमेंट की हैं वो इन्फ्लुएंस होंगी ज़्यादा किससे? हेरिडिटी से, और कुछ जो है किससे इन्फ्लुएंस होंगी ज़्यादा? एनवायरनमेंट से। ठीक है, कैसे? अब बाल हैं, ठीक है, considering hair length, genes, quality, genes, ठीक है, आई कलर, बॉडी डेवलपमेंट जो हमारी चलती है throughout the life, height की एक पर्टिकुलर लेवल जीन्स तक, ठीक है, इन चीज़ों को जीन्स ज़्यादा अफेक्ट करते हैं, इन ग्रोथ को जीन्स जो है ज़्यादा अफेक्ट करते हैं। सिमिलरली अगर हम बात करें एनवायरनमेंट, तो हमारा इंटेलेक्ट, हम किस एनवायरनमेंट में हैं, हमारा सोशलाइजेशन, वो सब कौन अफेक्ट करेगा? आपका एनवायरनमेंट, ठीक है, जो आपका बिहेवियर जो उसमें अफेक्ट होगा। क्लियर हुआ? आगे चलो। हाँ, which one of the following statement can not be attributed to the following Piaget theory? Piaget की थ्योरी से कौन सी स्टेटमेंट नहीं है? The children construct use knowledge about their world, learning take place through constant practice, children act on their environment, development occur in a qualitative stages. Quantitative थी, क्वालिटेटिव थी, क्वांटिटेटिव थी, तो यही डिफरेंस था। क्लियर हुआ? ये पीवाईक्यूज हैं आप सबके, ठीक है, आगे देख लेते हैं। लिमिटेशन क्या हो गया कि जो वो चीज़ नहीं कर सकता, ठीक है, विच नॉट लिमिटेशन, ठीक है, ये आपकी कहाँ की लिमिटेशन है, कौन से स्टेज की है? कंसंट्रेट तो करना बच्चा सीख ही जाता है ना प्री ऑपरेशनल पे, इसलिए इसकी लिमिटेशन नहीं है। अपार्ट फ्रॉम इट ये, ये इगोसेंट्रिज्म और रिवर्सिबिलिटी, ये सब क्या है, उनकी लिमिटेशन है। आगे, which one of the following options best describe the progressive education? Thematic unit, regular unit test, ranking, personalized learning ability group, labeling students, project method, ability grouping, ranking, learning by doing, project method and cooperative learning. Which one of them comes under the progressive education?
Correct answer. आगे, which one of the following statement about the progressive education explain the education is life itself? Schools are not required, children can learn from their experiences. Education in schools should reflect the social and natural world. Life is a true educator and school education should continue as long as possible. तो स्कूल ना जाए, life is a true educator. हाँ, स्कूल ना जाए फिर बच्चे, कि स्कूल जो है वो बेसिकली आपका रिफ्लेक्ट करता है कि आपकी बाहर की जो दुनिया है वो कैसी है। तो बच्चे का जब सोशलाइजेशन स्कूल के थ्रू होता है तो वो उस हिसाब से चले, ठीक है। Then which one of the following can be considered the contribution of Kohlberg's theory? Kohlberg की थ्योरी किसमें बात करी है? The theory has elaborate testing procedure. It established a clear relationship between moral reasoning and action. His belief is that children are moral philosopher. His theory has supported an association between cognitive and maturity and moral maturity. Second reason क्या है? Cognitive maturity की बात की इन्होंने की है। Cognitive constructivism आया है आपका पियाजेट का, ठीक है। देन ये जो है आपका clear relationship between moral reasoning और, ठीक है, मोरल रीजनिंग एंड एक्शन, ठीक है, कि बच्चा क्लियर क्लियर आपका बताता है। देन ZPD की बात करें, zone of proximal development refers to the developmental phase when child take complete responsibility of learning, a context in which children can almost perform a task on their own with the right level of support. Third is the point is learning when support can be withdrawn, the phase when maximum development is possible. Second, hmm, ये आपका कौन सा हो गया? What I can do. ये कौन सा है? What I can do. ये भी, ये कौन सा है? डेवलपमेंट फेज इज पॉसिबल, ये छोड़ो, ये तो आपका क्रिटिकल फेज की बात हो गई है, अलग ही थ्योरी चली गई है। School is an institution of socialization of children where, school एक इंस्टीट्यूशन है जहाँ पे बच्चों का सोशलाइजेशन जो होता है, ठीक है, वो school children occupy the central position, ठीक है, स्कूल में बच्चा जो है सेंट्रल पोजीशन पे होता है। Routines occupy the central position, activity occupy the central procedure position and teachers occupy the central position.
चाइल्ड सेंटर एजुकेशन की बात हो रही है। स्कूल है, स्कूल में जो सोशलाइजेशन होता है तो उसमें बच्चे का जो मेन रोल है वो बीच में आ जाता है, ठीक है, बच्चा जो है वो सेंटर पोजीशन पे होता है। हम्म, ठीक है, हाँ क्लियर। आगे, the concept of object permanence is attributed during the Piaget stage of development. कौन से टाइम पे आपका वो आ जाता है? ये सरप्राइज टेस्ट हो गया आज, है ना। द कॉन्सेप्ट ऑफ ऑब्जेक्ट, तभी मैंने खोला है यहाँ पे। The permanence is attained during Piaget stage of development. Object permanence, sensory motor, pre operational, concrete operational, formal operational. बताया तो था। ऑब्जेक्टिव परमानेंस सब भूल गए। Objective permanence is basically what कि थिंग इज देयर. बच्चों के साथ वो जांच करके नहीं खेलते, कपड़ा आगे अड़ा के और ऐसा बच्चा कहता है अरे गायब हो गया तो वापस आ गया। जब बच्चे में ऑब्जेक्ट परमानेंस आ जाती है ना तो बच्चा जांच करना भूल जाता है, उसे पता है कि वो वहीं पे, वो कपड़ा हटा के देख लेता है। पहले दो साल में बच्चे में डेवलपमेंट हो जाती है। तो ये आप कब डेवलप होता है आपका सेंसरी मोटर स्टेज पे। ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, तभी मैंने क्वेश्चन आज निकाले हैं पीवाईक्यू के। आगे, individualised education programme is planned from the perspective of special education programme, child centre education programme, open school education programme, e learning education programme. Individualised education programme जो इंडिविजुअल के हिसाब से होगा। I am giving you a hint over here while playing Kaun Banega Crorepati. Open school कैसे हो सकता है? ओपन स्कूल कौन से होते हैं? जिनमें टीचर जाता ही नहीं है, मतलब सॉरी स्टूडेंट जाता ही नहीं है, उनकी एक आधी क्लास लगती है अपने हिसाब से। हाँ नहीं, लेकिन इंडिज वो इंडिविजुअलाइज्ड है तो वो पर्सन सेंटर होगा, मतलब चाइल्ड सेंटर्ड होगा। अगेन स्पेशल एजुकेशन प्रोग्राम ये तो स्पेशल नीड्स वालों के लिए लगाई जाती है। देन ई लर्निंग आपका पता ही है, और ओपन वाला तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता, ठीक है। ओपन स्कूल एजुकेशन इनके लिए होता है जो लोग काम कर रहे होते हैं लेकिन जॉब पे नहीं जा सकते या किसी की कोई और लिमिटेशंस है। Then pre operational stage in Jean Piaget theory of cognitive development characterised. Pre operational stage की बात करेंगे हम। प्री ऑपरेशनल स्टेज पे development of abstract thinking, centration of thought, hypothetical deductive reasoning, ability to conserve and seriate the object. इसे बेसिकली हम कंजर्वेशन बोल देंगे। कंजर्वेशन मैंने बताया था।
प्री ऑपरेशनल टाइम पे बच्चा जो है की डेवलपमेंट क्या बताती है? पेजेस बताओगे एक बार पियाजेट की? Sensory motor, pre operational, abstract, sorry formal reasoning, abstract reasoning, abstract thinking formal, ठीक है। कंजर्वेशन, पहली पे उसने क्या सीखा था? ऑब्जेक्ट परमानेंस, जो आपका सेंसरी मोटर पे चला गया, ठीक है। प्री ऑपरेशनल क्या सीखेगा यहाँ? कंजर्वेशन की चीज़ जो है वो उतनी है चाहे किसी भी ग्लास में हो, वो एक किलो है तो एक किलो है, हंड्रेड एम एल है तो हंड्रेड एम एल है, चाहे आप लंबे ग्लास में रख लो चाहे छोटे में रख लो। देन आपका कौन सा हो गया फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, उस पर आपका क्या होगा हाइपोथेटिकल डिडक्टिव वाला, क्योंकि उस टाइम पे बच्चा क्या है फॉर्मल ऑपरेशन की बात कर रहा है। देन आपका जो है एब्स्ट्रैक्ट एब्स्ट्रैक्ट वाला, उसमें आपका क्या आएगा कि जो बच्चा एब्स्ट्रैक्ट थॉट, फ्रीडम वगैरह इन सबको सीखने लग जाता है। क्लियर है? आगे Lev Vygotsky the social culture perspective of learning emphasize importance of dash in the learning process. Theory किसकी है? इक्विलिब्रेशन किसकी थ्योरी का पार्ट है? पियाजे की। Socio culture perspective of learning emphasize importance of dash in the learning process. Lev Vygotsky ने क्या बताया था? यस, ZPD। ठीक है, चलो आगे पंद्रह क्वेश्चन कराऊंगी, उसके बाद कुछ टर्म देखते हैं। In his theory of cognitive development, Jean Piaget explained cognitive structures in terms of dash. Jean Piaget की बात हुई है, कॉग्निटिव स्ट्रक्चर्स को उन्होंने क्या बोला है? Yes. Constructivist view of learning suggests that children construction of their knowledge, मतलब children construct their own knowledge and have no role playing, कोई रोल प्ले नहीं होता, डिपेंडेंट होते हैं अडल्ट पे, एक्टिव रोल प्ले करते हैं नॉलेज कंस्ट्रक्ट करने में as per the constructivist, are solely dependent on text book. Constructivist approach की बात हो रही है, क्या करते हैं? एक्टिव रोल प्ले करते हैं, ठीक है। Then ZPD, zone of proximal development is the area between child's current level of independent performance and the level of performance that child could achieve with the help of adult and more skilled peers.
A range of tasks that child should be able to do as per the her age but not but cannot. The process where two individuals who begin with a different understanding arrive at a shared understanding. The process in which children learn to perform tasks as set by the elder member in the society. Zone of proximal development. What I can do with the help. What I can do तो zone of proximal development में है ही नहीं। ZPD वो है जहाँ आपकी डेवलपमेंट होती है किसी और की हेल्प के थ्रू, ठीक है, जितना वो खुद कर सकता है और जितना वो किसी की हेल्प से कर सकता है, दैट कम्स अंडर दैट, ठीक है, क्लियर हो गया। अब आगे हम और टॉपिक पढ़ लेते हैं, ठीक है, इसको यहीं बंद करेंगे।